नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंख हन्ना हुमियोपेटिक लीनिक इस प्रोग्राम में स्वागत है साथियों यहाँ वीडियो बनाया गया है हमारे परिवार के बच्चों की मदद के लिए मदद आपके academics में आज कल देखा गया है कि बच्चा बहुत त्यारी करके जाता है लेकिन समाज, स्कूल और स्वेम आपका हमारा बच्चे पेता दवा होता है कि वो कापी लिखते वकद भूल जाता है और वो त्यारी जो उसने पूरे साल करी होती है उसको उसको उचित रिजल्ट उसको नहीं मिल पाता है जिसका वो हगदार है हम आपको बताएंगे साथियों होमियोपैथी में इस exam से पहले के डर को जिसको की examination funk भी कहते हैं उसको दूर करने की पांच कारगर होमियोपैथीक दवाएं वहाँ दवाएं जो आप अपने बच्चे को दे सकते हैं और हम उमीद करेंगे कि यहाँ दवाएं देने के बाद बच्चा A, B, C, 3 कापी भरेगा हम लोग का दवर था जब हम लोग यूपी बोर्ड इक्चाम देते थे अब तो marking बड़ी मतलब बड़ी ही point to point हो गई लेकिन हम लोगे time तो कापी भरने का संगर्श था जो जितनी कापी भरेगा उत्ता नंबर पाएगा और हम लोग को भी मैं ये आज आपसे admit करूँगा कि जब कुछ नहीं आता था लेकिन थोड़ा बहुत उससे related कुछ लिख के कापी जरूर भर देते थे और नंबर भी मिल जाते थे अब परिस्टियां अलग है अब point to point पुछा जाता है हर step का नंबर होता है मैस में अगर आपका answer गलत भी है लेकिन अगर आपके steps नहीं है question solve करने के तो आपको कुछ नंबर जरूर मिलते हैं NCRT के exam में या NCRT द्वारा conduct करेगा है curriculum में हम आपको बताएंगे साथी हों आपके डर को खतम करने की जो examination से जस्ट पहले आपके होता है पांच कारगर homeopathic द्वाएं ताकि आप जीवन में और पढ़ाई में दोनों में अबवल आ सकें जीवन में अबवल आने के तमाम वीडियो इस चैनल पर है और पढ़ाई में अबवल आने के लिए मैं आपको कई वीडियो मैंने बनाए है कोई concentration पर है memory पर है तमाम है उसी की संखला में ये है कि आपको exam जाते वकित examination फंक ना हो आपको डर ना लगे पताते हैं साथियों आपके डर को खतम करने की या आपके बच्चे के डर को खतम करने की exam में जाने से पहले के दस कारगर या बलकि कहूं पांस कारगर होमियोपेथिक दवाएं साथियों पहली और सबसे important दवा जो होमियोपेथिक की top medicine ने आपके examination से पहले के डर को खतम करने की वहाँ है वो इस्थिती कि जब आप डरते हैं फेल होने से भाई exam में दो बाते होती हैं मतलब ऐसे तो number की बात होती लेकिन एक होती फेल या पास या तो आप पास हो गए या फेल हो गए तो जिनको फेल होने का डर होता उस कारण वो बहुत नर्वस हो जाते हैं exam देने में या exam देने से पहले घर पर ही और उनको पॉटी भागना पड़ता है, stool पास करने भागना पड़ता है उनको अर्जोती, stool पास करने की अगर या स्थिति साक्ति वहां आप अपने बच्चों में देखते हों तो उससे स्थिति को दूर करने की हुमियोपैती में बहुत कारण दवा है आरजेंटम नाइट्रिकम आप आरजेंटिकम नाइट्रिकम 30 पावर में 2-2-1 दिन में 3 बार हर उसे सिती में दे सकते हैं जब आपके बच्चे को एक्जाम में फेलियर का डर हो एक्जाम दाने से पहले वो उसको स्टूल मोशन की अर्ज होती हो और वो पौटी जाता हो और वो स्कूल भी जाता हो तो महाँ से भागने का प्रयास करता हो तो अगर यहाँ सिम्टम हो तो आरजेंटम नाइट्रिकम आपके बच्चे की दवा है यहाँ दवा देने पर आपका बच्चा किलास में अबबल आएगा पूरे गवडाया कि वो एक्जाम देने ही जाने को नहीं तियार है उसको बहुत कमजोरी आने लगी बहुत जो है उसका लेट गया पिस्तर पे आपके घर में तो अगर यहाँ सितियों सातियों कि उसको इत्ती ज़्यादा बीकनेस, डलनेस, टिजीनेस, ट्रावजीनेस आने लगती हो कि वह एक्जाम देने जाने को ही ना तियार हो सारी तियारी के बावजूद तो उसको ठीक करने के होवियों परेथी है बहुत कारगर दवा है जलसीमियम सेमी परवाइरंस जलसीमियम थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार आप उस रिस्तिती में दे सकते हैं जब बच्चे का बहुत कम जोरी आ जाती हो और वो घर से ही उसको एक स्कूल तक जाने में बहुत दिक्कत आ जाती हो एक्जाम के पहले यहाँ दवा उसको ठीक करेगी साथियों आपके बच्चों में आ सकती है कि वो अटेंशन ना पे कर पाते हों और नंबर कम हो जाते हो जाम में इसका रण एक्जाम देने गए और वहाँ पे अपना अटेंशन फिक्स नहीं कर पाई पेपर पेपर पूरा ध्यान नहीं दे पाई और सब कुछ आते हुए भी कापी खाली छोड़ाए या कम काम करके आए तो अगर यहाँ सित्यों साथि हों तो इसको दूर करने के हुमियों पेथी में बहुत कारगर दवा है एथूजा साइने पियम आप एथूजा साइने पियम थर्टी पावर बे दो दो बून दिन में तीन बार दे सकते हैं यहाँ दवा आपके बच्चे का जो अटेंशन पेपर पे नहीं दे पा रहा है उसका मैंड वेनुडेबिल हो रहा है कि अथर तरफ गूम रहा है हर दूसरी बातों पे जा रहा है तो एथूजा दवा उसको ठीक करेगी उसके अटेंशन को फिक्स करेगी कुश्चन पेपर पे और उसके सिम्टम को ठीक करके उसको क्लास में नमबर एक पुजीशन पर लाएगी एक स्टिटी आ सकती है साथियों आपके बच्चे के सामने कि उसने साल पर बहुत पढ़ाई करी और फिर उसके इस ओवर इक्जर्शन ऑफ माइंड से जब वहाँ एक्जाम देने गया तो कुछ कॉपी में लिख नहीं पाया वो इतना उसने पढ़ाई कर ली कि उसके बाद जब मौके पे वो जो है कमजोर पढ़ गया अगर यहाए स्टिटी साती हो है कि आप समझते हो आपका बच्चा बहुत पढ़ाई करता है और बड़ी त्यारी से एक्जाम में जाता है फिर भी उसके नंबर नहीं आ रहे हैं तो समझ लिए कही न कहीं उसको एक्जाम में नर्वस ने सा जाती वो भूल जाता है तो अगर यहाए स्टिटी साती हो है तो इसे स्टिटी को ठीक करने की हुमियोपेथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है एनाकाडियम ओरियंटेल आप एनाकाडियम 200 पावर में दो दो बून दिर में तीन बाल ले सकते हैं जहाँ पर आप अपने बच्चे में ओवर इक्जर्शन आफ माइंट की स्टिटी देखते हो वो बहुत पढ़ाई करता हो लेकिन मौके पर कमजोर परदाता हो एक्जाम में कापी न लिख पाता हो तो आप एनाकाडियम दबा दे कर उसको क्लास में अबबल नंबर एक पेला सकते हैं एक इस्टिती साथ ही वहाँ आ सकती है आपके बच्चे के सामने कि उसके एक्जाम में पढ़ाई कर रहा हो लेकिन इस्टिती में जब उसको लगता हो कापी लिखते वकशत वह आपको आके घर पे बताता रही हो कि कापी लिखते वकशत उसको लगता हो कि हम पास नहीं हो पाएंगे तो अगर या इस्टिती हो कि कापी लिखते वकशत उसको लगता हो वहाँ पास नहीं हो पाएगा उस करण वो कापी ही न लिखता हो तो उसे सिती को ठीक करने के हुमें परतियम बहुत कारगर दवा है लाइको पोडियम क्लवेटम आप लाइको पोडियम 200 पावर में दो दो बून सुबा सामू से सिती में ले सकते हैं जब आपके बच्चे को एंटिसिपेसन होता हो कि वहाँ पास नहीं हो पाएगा इस करण वो कापी ही नहीं लिखता लाइको पोडियम के पेसेन का आम तोर पे पेट खराब रहता है पेट में गुर्वरहाट और गैस बहुत बनती है और उसको मीठी चीजें खाना पसंद होता है और उसकी तकलीफें शाम को चार बजे के करीब बढ़ती है तो अगर यहाँ सिम्टम आप अपने में देखते हों तो लाइको पोडियम आपकी दवा है आप लाइको पोडियम दवा को लेके अपने को ठीक कर सकते हैं यह साथियों को दवाएं थी आपके बच्चे को एक्जाम से पहले के डर को दूर करने की वहाँ डर जो उसको स्कूल में अच्छे नमबर नहीं लाने देता है सारी त्यारी के बाब जूर पूरे साल की वहाँ डर जो आपको डरा देता है यहाँ दवा आपके डर को भी दूर करेगी और उसके कान्फिडेंस को बूस्ट करके बच्चे को नमबर एक पोजीशन पे लाने में मदद करेंगी साथियों दवाएं हैं बिना डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के मत लीचेगा अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप हमारे वाट्साप नमबर जो नीचे मेंशन है नोटिफिकेशन में उस पे अपनी क्वेरी लिख दीजेगा उसको कहीं नोटिस करके प्रियास किया जाएगा जवाब दिया जाएगा साथियों अगर यहाँ वीडियो आपको इस देश के बच्चों के हिट में लगा हो इसलिए नहीं कह रहा हूं कि बिदेशी बाती नहीं समझ पाएंगी हिंदी अमलोगों की तो अगर आपको देश के बच्चों के हिट में लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा आपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल नोटिफिकेशन के आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो प्रात करते रहिएगा आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका साथ झाल झाल